So hi everyone, this is me Nidhi Gupta, your English coach. कैसे हैं सब लोग और कैसी चल रही है आपकी टेंथ की स्टार्टिंग? Because ये जो वीडियो है वो क्लास टेंथ के स्टूडेंट्स के लिए है और आज के वीडियो में हम लोग Marking Scheme की बात करने वाले हैं। It it is just like कि आपके सामने मैंने क्वेश्चन पेपर रख दिया, तो आप पहली बार टेंथ का बोर्ड दे रहे हो तो आपको लग रहा होगा ना मैम पेपर कैसा आता है, ज़रा दिखाइए तो, तो चलिए दिखा देते हैं आपको। मैं यहाँ Marking Scheme दिखाने वाली हूँ पूरे आपके क्वेश्चन पेपर की, तो आपको पता रहेगा आज से ही कि आपका पेपर किस तरीके से आएगा, किस लेवल के क्वेश्चंस आएंगे, शॉर्ट लॉन्ग कितने कितने नंबर के आएंगे, सब कुछ सारी क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। छोटा सा पाँच मिनट का वीडियो रहेगा, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगी, लेकिन आपको सब कुछ इसमें क्लियर कर दूंगी। अभी कुछ टाइम बाद ही आपके सामने ब्लूप्रिंट आएगा। पहले हम लोग एक मोटा मोटा इसका एवरेज समझ लेते हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन है, और फिर मैं आपको ब्लूप्रिंट इसका दिखाऊंगी जो आपकी Marking Scheme रहेगी और इसमें आपको हेल्प मिलने वाली है पूरा अपना पेपर समझने के लिए। ठीक है, सबसे पहले देख लीजिए आपके पास में अस्सी नंबर का पेपर है, राइट। ये मैं आपको अभी जो सिलेबस की वीडियो बनाई थी ना, मैंने आपको उसमें दिखाया है, आप लोग प्लीज़ नहीं देखिए तो उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। अस्सी मार्क्स की आपकी ये जो है पूरा सिलेबस है, ठीक है, जो आपका पेपर आएगा उसमें आपके बीस नंबर देखो बेटा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के हैं, राइटिंग की अगर बात करें तो बीस नंबर राइटिंग के हैं और चालीस नंबर आपके जो हैं पूरे के पूरे लिटरेचर के हैं। इसमें भी दस की राइटिंग और दस की ग्रामर है ना, टेन प्लस टेन इस तरीके से रहेगा ट्वेंटी। तो दस नंबर की ग्रामर है, दस नंबर की राइटिंग है, पाँच पाँच नंबर की दो आएंगी, रीडिंग भी दस नंबर के हैं आपके, दस प्लस दस बीस नंबर के हैं, लिटरेचर आपका पूरा पूरा फोर्टी मार्क्स का है। अब इसकी मतलब डिवीजन कैसे हो रहा है वो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पर देख लेते हैं। पेपर आपके हाथ में जैसे ही आएगा ना क्वेश्चन पेपर, अभी हम देखो इस बात इस बारे में बात कर रहे हैं ताकि आप लोग विजुअलाइज करना शुरू करोगे। बोर्ड बोर्ड देना है, बोर्ड का पेपर देना है, राइट। तो जिस जैसे ही आपके पास में क्वेश्चन पेपर आएगा ना, आपको पता होना चाहिए कि भाई कितने कौन सा वाला जो हमारा सेक्शन है वो कितना वेटेज रखता है या कौन से क्वेश्चंस को करना ज़्यादा ज़रूरी है, किस क्वेश्चन से ज़्यादा नंबर मिल जाएंगे। तो इसीलिए ये जो वीडियो है आप लोग के लिए बनाया गया है। अब नेक्स्ट स्लाइड पे आप लोग देखने वाले हैं पूरी Marking Scheme. देखिए ये आपके सामने आ गई है। मैं इसको एक बार आप लोगों को एक्सप्लेन कर देती हूँ। बढ़िया सा पेन लेके, ब्लैक ही ले लेती हूँ, चलो ब्लू ले लेती हूँ, चलेगा, हाँ ठीक है, डार्क सा कर लेते हैं, चलो यही ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को एक बार ना Marking Scheme आपके समझा दूंगी। स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रही होगी, एक बार सब लोग देख लेंगे Marking Scheme को। अब मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ क्या क्या यहाँ पर लिखा है। देखो क्या होता है इसमें, बेसिकली ये आपका क्लास टेन का पूरा पैटर्न है जो मैं आपको बता रखी हूँ। यहाँ पे जैसे मैंने पहले सेक्शन बी ग्रामर लिखा था, अब मैंने यहाँ लिख भी दिया कि ग्रामर में क्या क्या, सेक्शन बी राइटिंग लिखा था, मैंने यहाँ लिख भी दिया राइटिंग में क्या क्या। I hope आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। सेक्शन ए रीडिंग, कौन कौन से दो रीडिंग है वो भी मैंने यहाँ लिख दिए। जैसे कि रीडिंग सेक्शन में आपके पास में एक डिस्कर्सिव पैराग्राफ, एक फैक्चुअल, मैंने सिलेबस वाले में भी बताया, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे आपको एक एक नंबर के दस क्वेश्चन मिलेंगे, हो गया आपका ट्वेंटी, राइट।
क्लियर हो गया? ये आपका ट्वेंटी हो गया, यहाँ लिखा हुआ है एक एक नंबर के दस क्वेश्चन। अब चांसेस है कि कोई दो नंबर का क्वेश्चन भी आ जाए, हो सकता है, इस मैंने लिखा नहीं है, मैंने सीधे एक एक नंबर के दस क्वेश्चंस बना दिए क्योंकि चांसेस हैं कि कभी कभी आ जाता है एक आध क्वेश्चन, बट हम इसको एक नंबर का एक मान के चलेंगे। लेटर राइटिंग और एनालिटिकल पैराग्राफ कितने नंबर का आएगा मैम? पाँच पाँच नंबर के, तो एक आएगा पाँच नंबर का राइटिंग, ऑप्शन रहेंगे यस, दो में से एक करना रहेगा। एक आएगा एनालिटिकल पैराग्राफ, ऑप्शन रहेंगे यस, दो में से एक करना रहेगा। टोटल आपके दस नंबर का ये भी बन जाता है। क्लियर हो गया? सेक्शन बी ग्रामर की अब हम लोग बात करें तो ये देखो आपका दस नंबर का ग्रामर है, इसमें ढंग से देख लेना टेंसेस से रिलेटेड तीन क्वेश्चंस आते हैं, मॉडल्स का एक आता है, डेटरमिनर्स का एक आता है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एक आता है, रिपोर्टेड स्पीच के चार क्वेश्चंस आते हैं, तीन से चार तो आते ही आते हैं। एरर एडिटिंग मतलब कि डिटेक्शन एंड करेक्शन के दो क्वेश्चंस आते हैं। तो अभी बारह है टोटल, लेकिन आपको करने दस होते हैं, four seven eight nine ten eleven twelve, लेकिन आपको करने दस होते हैं, है ना। तो दो आपके ऑप्शनल रहते हैं, लेकिन आते कुछ इस तरीके से ही हैं, इसीलिए आपकी Marking Scheme मैंने ग्रामर की आपको बता दी। अब हम लोग आ जाते हैं मेजर पार्ट पे, जो हमारा सबसे ज़्यादा वेटेज लेता है, ये है आपका सेक्शन सी, जिसको हम लोग बोलते हैं लिटरेचर। लिटरेचर का जो आपका सेक्शन है ना बच्चों, बड़ा ही खतरनाक है, है ना, बड़ा ही खतरनाक है। बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो लिटरेचर से पूछे जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले आप लोग देखिए रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आते हैं। आप देखो बहुत सारे बच्चों को ना पता नहीं है कि किस बुक में से क्या आएगा या किस बुक में से क्या नहीं आएगा। मैं आप लोगों को क्लियर कर देती हूँ यहाँ पर, बहुत ध्यान से सुनना कि रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट किस बुक में से आएगा और long question and short questions किस बुक में से आएंगे। हमें बुक के नाम पता है? नहीं पता है तो जल्दी से मुझे पहले बताइए चैट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन, चैट सेक्शन किसी में भी बता सकते हैं। सबसे पहले हमारी बुक है फर्स्ट फ्लाइट की, है ना। फर्स्ट फ्लाइट की बुक में से हमें जो है एक रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आएगा, ठीक है। तो एक या तो फर्स्ट फ्लाइट की बुक में से आएगा या एक हमारा which is the second book footprints without feet में से आएगा। अब ये जो पांच नंबर का रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट है ये दोनों में से किसी भी बुक में आ सकता है, नीचे तक नहीं लेके जाना है, ऊपर ही है बस ये, एक सेकेंड। ये जो मेरी पांच नंबर का रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट है ना, ये दोनों में से किसी भी बुक में से आ सकता है, या तो ये फर्स्ट फ्लाइट का होगा, ठीक, या फिर ये फुटप्रिंट का होगा। आप देखो मैंने ऐसा क्यों लिखा है मैम, क्योंकि एक रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट प्रोज का आता है, मतलब कि चैप्टर से, चैप्टर हमारे दोनों बुक में है, और जो दूसरा रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आएगा ये हमारी पोम से आएगा। अब क्लियर हो गया? तो हो सकता है कि दोनों ही रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आपके किससे आ जाएं, प्रोज से, फर्स्ट फ्लाइट से आ जाएं, ये भी हो सकता है, क्योंकि फर्स्ट फ्लाइट में पोम भी है, फर्स्ट फ्लाइट में आपके चैप्टर्स भी है। लेकिन मैं बताती हूँ क्या होता है। जैसे कि रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट जो पहला वाला है ना प्रोज, इसमें दो ऑप्शंस होते हैं। तो एक हम फर्स्ट फ्लाइट की बुक किसी चैप्टर में से दे देते हैं और एक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट के किसी चैप्टर में से दे देते हैं। जो दूसरा वाला रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट है इसमें दो पोम होती है, दोनों ही पोम फर्स्ट फ्लाइट की है, क्योंकि फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में कोई पोम है नहीं। क्लियर हो गया आप लोगों को? तो पाँच नंबर के दो आपको चार में से दो करने रहेंगे, राइट। तो दो प्रोज के ऑप्शंस रहेंगे, दो आपके पोम के ऑप्शंस रहेंगे। बुक मैंने आपको यहाँ बता दिया है। आप शॉर्ट क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। फर्स्ट फ्लाइट से आपको तीन तीन नंबर के चार क्वेश्चन करने पड़ेंगे। आएंगे कितने? पांच। पांच में से करोगे चार, एक आपका ऑप्शनल रहेगा। फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में से तीन तीन नंबर के आपको दो करने हैं, राइट। आ, तो ये भी आपको चार आ, तीन आएंगे, तीन में से आपको दो करने हैं। एक एक ये ऑप्शन में हमेशा आपको दे ही रहे हैं। क्लियर हो गया आपको? तो सिक्स आपको टोटल क्या है क्वेश्चंस करने रहते हैं शॉर्ट वाले, six into three eighteen marks के आपके टोटल बनते हैं। ये यहाँ एटीन आपका लिखा हुआ है, देखो नीचे जो है ना ये आपका टोटल लिखा आपको बार बार दिखेगा। ये एटीन मार्क्स का आपका क्या है, शॉर्ट क्वेश्चंस, ठीक है। और ये आपका क्या था पूरा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का एक एक नंबर के, और ये आपका था पूरा ग्रामर। तो दस नंबर के ग्रामर ये दस और बस बीस और ये चालीस, चालीस नंबर आपको यहाँ देंगे। क्लियर है? कैलकुलेशन समझ आ रही है? अब फाइव मार्क्स के कुछ क्वेश्चंस आएंगे क्या? बिल्कुल आएंगे। कौन से आएंगे? लेटर राइटिंग आएगा और एनालिटिकल पैराग्राफ आएगा। दस नंबर आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा। क्लियर हो गया? ऑप्शनल रहेगा, आपको एक करना है। सिक्स मार्क्स में क्या आएगा मैम? लॉन्ग क्वेश्चन। एक आएगा आपका फुट प्रिंट विदाउट फीट का, एक आएगा फर्स्ट फ्लाइट का। बारह नंबर आपका ये बन गया। टोटल एटी मार्क्स का आपका पूरा पेपर है। This is the marking scheme. एक बार मैं स्क्रीन से हट जाती हूँ, आप और अच्छे से देख लीजिए। I hope कोई डाउट नहीं है, फिर भी अगर कोई डाउट रहेगा तो आप लोग क्या करेंगे, मुझे चैट सेक्शन में लिख कर देंगे, मैं आपको उसका डाउट क्लियर करके दूंगी। अब देखो बच्चों, ऐसा है कि अब जब मैं आपको तैयारी कराना शुरू कराने वाली हूँ ना, तो मैं इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखूँगी कि मान लीजिए आपका कोई शॉर्ट क्वेश्चन है, है ना, तीन नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन है, तो हमें तीन नंबर में कम से कम सात से आठ लाइनें लिखनी चाहिए, तब जाके हमें तीन नंबर मिलेंगे। कम से कम सात लाइनें, ठीक है, छः से आठ लाइनें। अब मुझे पता है आप लोग बोलोगे मैडम नाइन्थ में हम तीन तीन लाइनों में आंसर लिखे, आप क्या करा रहे हो ये? बेटा ये बोर्ड एग्जाम है, बोर्ड एग्जाम में आपको तैयार करना है। अच्छा एक और बड़े मजे की बात बताती हूँ, जब हम लोग शुरुआत करते हैं ना पहले सेशन में, पहले चैप्टर की, जब मैं आपको क्वेश्चन आंसर्स कराऊंगी ना, आपको बहुत डर लगेगा। आप बोलोगे मैम कितने बड़े बड़े आंसर लिखा रहे हो शॉर्ट में भी, और लास्ट चैप्टर होते होते आपको वही बड़े बड़े क्वेश्चन छोटे लगने लगेंगे। आपके स्कूल में ऐसा होगा कि आपके टीचर आपको बोलेगी, ऐसा मेरे साथ में एक्चुअली एक्सपीरियंस है, बच्चे आके बोलते हैं कि मैम हमारी टीचर बोलती है यार तुमने कितने अच्छे आंसर लिखे, कहाँ से लिखे, या आपको आंसर लिखना कितना अच्छे से आ गया है, और आपको खुद लगेगा कि मैम मेरे को शॉर्ट नहीं किया जा रहा, लॉन्ग होता जा रहा है मेरा आंसर, क्योंकि कंटेंट सीख जाओगे आप। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ना, हर चैप्टर में ऐसा क्या पढ़ना है कि हम आंसर राइटिंग कर पाएँ, तो आपका अप्रोच चेंज हो जाएगा आंसर राइटिंग करने का। और यही मैं चाहती हूँ पूरे सेशन में हम लोग यही करेंगे जब हम लोग आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करेंगे। मेरे क्वेश्चन आंसर के सेशन बहुत अच्छे होते हैं बच्चों, जब भी टाइम मिलेगा उसको ज्वाइन जरूर करिएगा, या फिर आप रिकॉर्डेड देखिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप लोग उसको करिए ज़रूर, क्योंकि मैं बहुत मेहनत से कॉन्टेंट आप लोग के लिए बनाने वाली हूँ।
हर टीचर मेहनत करती है सो that हम स्टूडेंट्स को you know जो बेस्ट है वो उनके साथ में उनकी हेल्प कर सके। तो दैट इज़ इट आज के वीडियो में। देखो दो one, um, back to back videos आप लोगों के लिए आई हैं, एक आई है सिलेबस एनालिसिस को लेके, दूसरा आई है स्कीम Marking Scheme को लेकर। दोनों वीडियोस को देखिएगा, अगर एंड तक वीडियो देखा है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आप कितने तैयार हैं और कैसा फील कर रहे हैं नया सेशन मेरे साथ में स्टार्ट करने के लिए। गुड, बेटर, एक्सीलेंट, तीनों में से एक वर्ड चूज करना, कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करना। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone and take care.